यह प्रश्न जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जब इसे सॉल्व करिएगा और इन ऑप्शन में से जब उत्तर आप जब मिलाइएगा तो आप एक बार जरूर मुस्कुराइएगा, क्योंकि प्रश्न ही वैसा है। नमस्कार, आपका अपना दोस्त Abhishek kumar Gupta ji YouTube channel पर स्वागत है। यह वीडियो गणित का प्रैक्टिस सेट नंबर टू है। इंटर स्तर सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए विभिन्न विभिन्न प्रकार के प्रश्न इस वीडियो में आपको मिलेगा, चाहे आप SSC, MTS, बिहार पुलिस, रेलवे, रेलवे police, बिहार पॉलिटेक्निक, आईटीआई, paramedical, किसी भी एग्जाम में आप बैठिए दोस्तों, इंटर लेवल पर इस तरह का प्रश्न पूछे जाते हैं और बिल्कुल वैसा ही विभिन्न विभिन्न सवाल हम आपको इस वीडियो में देंगे और सिर्फ देख कर ही, देख करके ही समझ सकते हैं प्रश्न को। तो चलते हैं प्रश्न की ओर। प्रश्न आप देख रहे हैं, तो पहला नंबर प्रश्न है, 20 का 30% और 30 का 20% के योग का मान है। तो योग का मान्य है, आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, क्या होगा। तो देखिए इस प्रश्न को बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, 20 दिया हुआ है तो 20 का, का मतलब गुना 30%, तो 30 बटे एक सौ हो जाएगा प्रतिशत का मान, और यानी कि प्लस, क्योंकि योग दिया था प्लस दे दिया। अब 30 का 20% तो 20 बटे एक सौ नीचे दे दिया दोस्तों। अब देखिए क्या करना है, देखिए यहाँ आपका ये जीरो और ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो कट गया, फिर यहाँ ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कट गया। अब आप देखिए बच गया क्या, तीन दूना छः बच गया, ठीक। अब यहाँ भी तीन दूना छः बच गया, बीच में प्लस है, प्लस दे दिया, तो छः छः कितना हो गया दोस्तों आपका बारह आ गया। तो देखिए इस प्रश्न में अब आपका क्या बारह आंसर है, देखिए बारह तो नहीं है, लेकिन हाँ इसीलिए कहते हैं यह मज़ेदार सवाल है। देखिए दोस्तों इसमें क्या कर दिया है इन ऑप्शन में, आप देख रहे हैं ये तो नहीं होगा, यह हो सकता है लेकिन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ 1200 का 10% दिया है। जब भी 10% पूछा जाएगा तो उसका एक जीरो कटेगा। यह दोस्तों आपका बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि 1200 का 1% दिया है, इसका दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए कैसे, यहाँ पे आपका 1200 लिख दिया, इसका 1% का था तो एक बटे एक सौ, तो ये डबल जीरो और ये डबल जीरो कट गया, तो आपका कितना आ गया बारह आ गया ना। तो यही आपका आंसर है, थोड़ा घुमा के दिया है तो इसलिए कहते हैं यह सवाल को बनाते हुए आप एक बार जरूर मुस्कुराइएगा। तो चलते हैं अगले।
दूसरा नंबर सवाल है, मीना और सोनम क्रमशः छः लाख और सात लाख रुपया लगाकर एक ब्यूटी पार्लर शुरू करते हैं। एक वर्ष बाद पैंसठ हजार रुपये का नुकसान होता है तो मीना की नुकसान राशि होगी। देखिए दोस्तों, जब भी आपको इस तरह का प्रश्न कहीं दिखे, चाहे आप में उसमें तीन व्यक्ति रहे, चार व्यक्ति रहे, और जितना यहाँ पे धन को बांटे या नुकसान हुए या लाभ हुए, क्या करना है, सभी को अनुपात में लिख लीजिएगा और सही अनुपात कर लीजिएगा। सही अनुपात मतलब जितना उसका कॉमन आएगा कॉमन निकाल लीजिएगा और सबको जोड़ के नीचे लिख लीजिएगा। जैसे इन दोनों का कितना हो गया तेरह, तो तेरह नीचे लिख लेंगे और जिसका पूछे, जिसका पूछे उससे गुना कर दीजिएगा। किसका पूछ रहा था, मीना का, तो मीना का कितना है छः, तो छः ले लेते हैं दोस्तों, इसका सही अनुपात है, अगर कटता तो कटा देते हैं। तो अब देखिए इसे कटा दीजिए, तेरह पचे पैंसठ, यानी कि पाँच बार में कट गया, तो आपका ये कितना गया पाँच हजार हो गया। अब इससे गुना कर दीजिए, कितना हो जाएगा छः पंचे तीस, और ये तीन जीरो इधर उतर जाएगा तो कितना हो जाएगा तीस हजार, यानी कि मीना को तीस हजार रुपये का नुकसान हुआ। अगर पूछता कि सोनम का तो सात से गुना कर देते हैं। अगर पूछता इन दोनों में अंतर कितना है तो दोनों का, इन दोनों का अंतर लेकर के यहाँ पे क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। जिस अगर यहाँ पूछता तब। तीन नंबर प्रश्न है, किसी बैंक का ब्याज दर पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष है, यदि तीन हजार रुपये की पूंजी पर बारह सौ रुपये का ब्याज प्राप्त होता है तो उस पूंजी का कितने वर्षों के लिए जमा रखा गया था। तो प्रश्न को आप समझ गए होंगे कि तीन हजार रुपया पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष से बारह सौ रुपया उसका ब्याज होता है, कितने वर्षों में होता है ये पता नहीं है। तो इस तरह का जब भी प्रश्न आपको कहीं मिले तो करना क्या है, ब्याज आपको दिया हुआ है तो सबसे पहले आप ब्याज लिखिएगा बारह सौ रुपया, उसके बाद इसके साथ एक सौ से गुना कर दीजिएगा। अब मूलधन कितना था तीन हजार, तीन हजार आप नीचे लिख लीजिएगा गुना, अब ये दर कितना था दर को नीचे लिख लीजिएगा। इस तरह का प्रश्न को बनाने के लिए आप यही नियम लगा दीजिएगा। जब भी आपको कहीं ब्याज दिखे डायरेक्ट ऊपर लिखिए और एक सौ से गुना करिए और मूलधन नीचे लिखिए, और समय रहे तो समय लिखिए, वर्ष है तो वर्ष लिखिए, आपका निकल जाएगा आंसर। तो देखिए यहाँ पर आपका ये डबल जीरो आपका कट जाएगा आराम से, ये डबल जीरो कट जाएगा, ये डबल जीरो कट गया, फिर देखिए ये जीरो और ये जीरो कट गया, अब चार तिया बारह, यानी कि ये कट गया और ये कट गया, ये जीरो बच गया आपका, तो यहाँ जीरो उतर जाएगा। अब क्या करिए, यहाँ देखिए आठ पंचे चालीस, आठ पंचे चालीस, यानी कि ये आठ आ गया, तो वह पैसा आठ वर्ष के लिए लगाया गया था या रखा गया था। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगर आप ध्यान से देखे होंगे तो बिल्कुल समझ गए होंगे। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका, एक मेज 950 रुपये में खरीद कर 1140 रुपये में बेच दिया गया, बताइए कि इसमें कितने प्रतिशत लाभ हुआ। देखिए दोस्तों, जब भी आपको इस तरह का प्रश्न कहीं मिले, कितनों भी रुपया में वो खरीदा हो और इतना रुपया में वह बेच दिया, यानी कि आप देख रहे हैं 950 रुपया में खरीदा था और ग्यारह सौ चालीस रुपया में बेच दिया, यानी कि एक सौ नब्बे रुपये का लाभ हुआ। तो यहाँ प्रतिशत में पूछा है तो इसका प्रतिशत निकाल लेंगे। सबसे पहले लिखेंगे एक सौ नब्बे रुपया उसको लाभ हुआ गुना एक सौ, और ये कितने पर एक सौ नब्बे रुपया लाभ हुआ उसको नौ सौ पचास रुपये पे, तो नौ सौ पचास रुपये नीचे लिख देंगे। तो चलिए आप इसे आप कटा दीजिए। तो जैसे ये जीरो कटाइएगा आप, ये जीरो कटा दीजिए, और जब आप पंचानवे दूनी करिएगा तो आपका एक सौ नब्बे आ जाएगा। पंचानवे दूनी दूनी करिएगा तो एक सौ नब्बे आ जाएगा। दो बार में ये कट गया आपका। तो अब देखिए यहाँ पे ये तो कटा हुआ है, तो अब आपका ये जीरो के साथ क्या होगा, यहाँ पे ये जीरो है इस पे उतार दीजिए, यानी कि बीस परसेंट हुआ आपका, बीस परसेंट। यहाँ दस था, दस गुना करिएगा तो आपका बीस परसेंट आ गया। ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही है। अगर आप ध्यान से देखे होंगे तो जरूर समझे होंगे। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न है, यदि पाँच पे पावर x बराबर छः सौ पच्चीस है तो x का मान क्या होगा। तो देखिए अगर आप घातांक करनी पढ़े होंगे तो ये आपको याद होगा कि एक सूत्र आता है ए पे पावर m बराबर ए पे पावर n। अगर ये दोनों घात मिलता है तो क्या करेंगे, m बराबर n लिख सकते हैं और लिखते हैं। तो देखिए तो यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच पे पावर x है तो लिख दिए बराबर, इधर जो है 625 यानी कि पाँच पे पावर हम चार करेंगे तो 625 आ जाएगा। तो x बराबर आपका कितना आ गया, चार। तो यही तो आंसर है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न है आपका यहाँ पे पच्चीस प्रतिशत का पच्चीस प्रतिशत किसके बराबर है। तो देखिए इस प्रश्न को बनाने के लिए आप क्या करिए, सबसे पहले 25 लिखिए बटे एक सौ का मतलब गुना, फिर 25 बटे एक सौ। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं किसके बराबर है पूछा हुआ है, नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप इसे गुना कर दीजिए। तो 25 गुना 25 कितना हो जाएगा, 625 हो गया बटे, ठीक। अब देखिए इसे भी नीचे गुना करिए तो कितना हो जाएगा, दस हजार हो जाएगा।
एक दो तीन शून्य, यानी कि चार शून्य हो गया, दस हज़ार हो गया। तो आप क्या करिए, यहाँ पे जितना जीरो है नीचे, जितना जीरो है नीचे आपका एक दो तीन चार जीरो है, तो चार अंक के बाद ऊपर बैठा देंगे दशमलव। तो ये आपका आ गया मतलब जीरो पॉइंट छः सौ पच्चीस। देखिए इसके एक दो तीन चार हो गया और यहाँ पॉइंट आ गया, तो ऐसा है, हाँ है, ऑप्शन नंबर आपका हो गया बी, बिल्कुल सही है। यहाँ देखिए ये हो गया। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ प्रश्न है दोस्तों आपका, तीन बटे चार को प्रतिशत के रूप में किस प्रकार व्यक्त करेंगे। तो तीन बटे चार है, इसे प्रतिशत के रूप में व्यक्त करना है, तो प्रतिशत में बदलने के लिए एक सौ से गुना करेंगे तो कितना हो गया, पच्चीस चौके सौ, तो कट गया पच्चीस तिया पचहत्तर, तो कितना हो गया आपका पचहत्तर प्रतिशत। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका आठ नंबर प्रश्न है, एक लीटर का कौन सा दशमलव भिन्न चालीस मिलीलीटर है। तो इस प्रश्न को बनाने के क्या करेंगे, चालीस लिख देंगे, उसके बाद एक मिलीमीटर बराबर होता है एक हजार, तो एक हजार नीचे लिख देंगे। देखिए अब ये जीरो और ये जीरो कट गया, तो आपका कितना बच गया, चार बटे एक सौ, तो चार बटे एक सौ बच गया। तो जितना नीचा में जीरो है उतना अंक के बाद पॉइंट बैठाएंगे, तो दो जीरो है तो दो जी दो अंक बना करके इसमें पॉइंट बैठा दिए, तो आपका हो गया पॉइंट जीरो चार। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न है, है एक बटे जीरो का मान होगी, एक बटे जीरो का मान होता है अपरिभाषित, यानी कि आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, अपरिमित। अगला प्रश्न है आपका, किसी वस्तु को अड़तालीस रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस प्रतिशत का नुकसान होता है, बीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त के लिए उसका विक्रय मूल्य क्या होगा। देखिए प्रश्न दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किसी सवाल बनाने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे अड़तालीस, उसके बाद गुना बीस प्रतिशत का हानि होता है, तो हम क्या करेंगे एक सौ बटे एक सौ में बीस घटा देंगे, यानी कि अस्सी। समझिए जब भी कुछ प्रतिशत पे बात हो तो एक सौ पे होता है। अगर आपका कहे कि बीस प्रतिशत कमी तो एक सौ रुपया में आप बीस रुपया घटा दीजिए। अगर कहे कि बीस प्रतिशत अधिक तो एक सौ रुपया में आप बीस रुपया जोड़ दीजिए तो एक सौ बीस रुपया हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ देखिए कितनों भी कहेगा दोस्तों तो एक सौ में ही घटाना या जोड़ना है जितना प्रतिशत कहे।
तो यहाँ क्या है, बीस रुपया लाभ करना था तो एक सौ बीस बटे एक सौ। लाभ जब भी कहेगा तो हम ऊपर में लिखेंगे, हानि जब कहेगा तो नीचे में लिखेंगे। अब देखिए यहाँ बनाइए, ये पूरा कट जाएगा, ये पूरा कट गया, ये जीरो और ये जीरो कट गया। अब देखिए अड़छा का अड़तालीस छः बार में कट गया। अब देखिए बरछा का बहत्तर यानी कि बहत्तर रुपया होगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगर आप ध्यान से देखे होंगे तो सवाल को समझ गए होंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका, किसी संख्या के वर्ग का दुगुना अठारह के घन के बराबर है तो वह संख्या होगी। देखिए कोई एक संख्या है उसे हम मान लिए एक्स, उसका वर्ग करा है तो वर्ग भी कर लिए। अब दो गुना करा है तो दो दो से गुना करेंगे इसके तो टू एक्स हो जाएगा, बराबर कर रहा है अठारह के घन के बराबर है तो अठारह पे घन के बराबर यानी कि क्यू हो जाएगा अठारह पे। तो अब क्या करेंगे देखिए, तो एक्स स्क्वायर बराबर इधर जो है कि अठारह को तीन बार लिख सकते हैं क्योंकि घन है, तो चलिए तीन बार लिख लेते हैं, अठारह गुना अठारह गुना अठारह, तीन बार लिख लिए बटे। अब ये दो को जो यहाँ नहीं लिखे हैं उसको यहाँ लिख देंगे। तो देखिए अब इसको कटा दीजिए, कितना बार कट जाएगा, नौ दूनी अठारह, एक कट गया। अब देखिए अब कितना बच गया आपका, बच गया आपका एक्स स्क्वायर बराबर नौ गुना अठारह गुना अठारह, ठीक इतना बच गया। तो अब क्या करिए, जब इस इस स्क्वायर को इधर करिएगा तो आपका रूट के अंदर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, रूट के अंदर आएगा। तो देखिए ये नौ का तीन बाहर हो जाएगा आराम से, और ये दो अठारह है तो इसका एक अठारह बाहर आ जाएगा। तो अब कितना हो गया, अठारह तिया चौवन, आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो आपका एक्स बराबर आ गया चौवन, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो दोस्तों आज यहीं तक रहने देते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें जहां भी आपको कुछ दिक्कत हो। तो जय हिंद, जय भारत।